नमस्कार। ब्रेकिंग सिस्टम की जो सीरीज हम चालू करने वाले हैं, इस सीरीज को हम दो पार्ट्स में कवर करेंगे। जो पहला वीडियो रहेगा हमारा आज का, उसमें हम कवर करेंगे कि जो एम आर का जनरेशन है, एम आर का जनरेशन कैसे होता है और उसके बाद फिर बी पी का जनरेशन कैसे होता है और ये throughout the train line जो है कैसे इनका ट्रांसमिशन रहता है। पहले सेक्शन में आज की वीडियो में हम ये कवर कर लेंगे। अगले पार्ट में जो पूरा कोच वाइज जो न्यूमेटिक सर्किट है कि किस कंपोनेंट पे एयर जाती है, फिर उसके बाद किस कंपोनेंट पे एयर जा रही है, फिर उसके बाद कौन से कंपोनेंट पे एयर जा रही है, हम उसे कवर कर लेंगे।
लेकिन पहले देखते हैं एक कोच का न्यूमेटिक सर्किट डायग्राम जो कुछ इस तरह का दिखता है। जूम करके देखें तो डी टी सी कोच का ये न्यूमेटिक सर्किट डायग्राम है, जिसमें सबसे ऊपर शुरुआत होती है हमारे Main air compressor से एम आर बनने की। यहाँ से बी पी का प्रेशर ओरिजिनेट होने का सर्किट रहेगा। ये नीली लाइन हमारे अंडर में लगे एम आर के मेन पाइप से, ये पीली लाइन बी पी का मेन पाइप है। यहाँ है नीचे लगा बी जीरो सेवन बॉक्स का सर्किट, ये बी जीरो वन का है, ये बी जीरो टू का सर्किट, ये बी सी you one एवं बी सी you to का सर्किट। ये दोनों हमारे दोनों ट्रॉलीज के बगल में लगे एल बी बॉक्सेस के सर्किट है। ये बोगी वन का एयर सस्पेंशन सिस्टम का सर्किट है और ये बोगी टू का, और ये है बोगी वन के ब्रेक कैलिपर्स और बोगी टू के। आज इस braking system part one video में हम केवल फोकस करेंगे यहाँ जहां से दोनों प्रेशर्स की शुरुआत होती है, यानी हम जानेंगे हर एक कंपोनेंट का काम जिससे एम आर का प्रेशर बनेगा और फिर किस तरह से इससे बी पी का प्रेशर बनाया जाता है। और मेन पाइप्स में दोनों प्रेशर आ जाने के बाद बी जीरो सेवन में लगे बहुत इंपॉर्टेंट दो प्रेशर गवर्नर्स के बारे में हम जानेंगे। इसके अलावा जो ये बचे हुए एक एक कंपोनेंट्स को हम सीखेंगे ब्रेकिंग सिस्टम की नेक्स्ट वीडियो में।
आइए समझते हैं एक एक करके सारे कंपोनेंट्स के फंक्शंस। शुरुआत होती है इस ए जीरो वन से, जो है main air compressor. Three phase चार सौ पंद्रह वोल्ट पचास हर्ट्ज की ए सी सप्लाई से चलने वाला एक रेसिप्रोकेटिंग कंप्रेसर है, जिसकी दो स्टेज में तीन सिलेंडर्स कार्य करते हैं, यानी लोअर स्टेज में दो और अपर स्टेज में एक सिलेंडर कार्य करेंगे, जो कि फिन्स की मदद से हवा से ठंडे होते हैं। अगला कंपोनेंट ए जीरो टू है फ्लेक्सिबल होज, जिसके बाद ये ए जीरो थ्री कहलाएगा सेफ्टी वॉल्व, जिसको बारह बार पर सेट किया गया है, यानी जैसे ही प्रेशर अगर किसी कारण से बारह बार से ऊपर पहुंच जाता है या खुद को ओपन कर प्रेशर को वातावरण में रिलीज कर देगा एवं पूरे सिस्टम की सेफ्टी बनाए रखेगा। अगला कंपोनेंट है एयर ड्रायर, यानी कंप्रेस्ड एयर से मॉइस्चर निकालने वाला। इसमें दो टावर्स होते हैं, एक समय में एक ही टावर दो मिनट के लिए कार्य कर मॉइस्चर ड्रेन करता है, फिर अगले दो मिनट को दूसरा टावर। आगे बढ़ने पर लगा है माइक्रोमेश ऑयल फिल्टर, जिसका काम रहेगा कंप्रेस्ड एयर में मौजूद ऑयल कंटेंट को अलग करने का।
आगे लगा है एन आर वी, जो कंप्रेस्ड एयर को केवल आगे की दिशा में जाने देगा एवं उल्टी दिशा में नहीं आने देगा। यहाँ फिर से एक सेफ्टी वॉल्व लगी है जिसका वही काम रहेगा, बस इस बार इसकी सेटिंग साढ़े दस बार पर की हुई है। इसके बाद लगा है दो सौ लीटर का एम आर टैंक, जिसके आउटलेट से निकलकर कंप्रेस पहुंच जाती है यहाँ ए ट्वेल्व कंपोनेंट पर, जो कि एक मैग्नेट वाल्व है। इसके कनेक्टर्स पर जब पावर सप्लाई आएगी तो ये वाल्व के आउटलेट को ओपन कर देगा और कंप्रेस्ड एयर पायलट प्रेशर के तौर पर पहुंचेगी एम आर टैंक के नीचे लगे ए टेन पर, जो है A D V auto drain valve. जब भी मेन कंप्रेसर ऑफ होगा, ए ट्वेल्व मैग्नेट वॉल्व दो सेकंड के लिए ऑपरेट होकर पायलट प्रेशर आगे भेजेगा और पायलट प्रेशर के मिलते ही ए डी वी दो सेकंड के लिए ऑपरेट होकर एम आर टैंक से मॉइस्चर को वातावरण में निकाल देगा। आगे इस तरफ ए थर्टीन है हमारा टेस्ट पॉइंट, जिस पर हम एडॉप्टर लगाकर मैनुअली प्रेशर की वैल्यू चेक कर सकते हैं। इसके बाद लगा है यहाँ मेन कंप्रेसर का प्रेशर गवर्नर, जिसकी कट इन एंड आउट की लिमिट सेट है seven point five and ten bars पर, यानी ये फीडबैक देगा मेन कंप्रेसर के लिए। जैसे ही एम आर का प्रेशर सेवन पॉइंट फाइव बार से नीचे पहुंचेगा तो ये कमांड देकर मेन कंप्रेसर को ऑन कर देगा, और जब एम आर का प्रेशर बढ़ता हुआ दस बार पहुंच जाएगा तो मेन कंप्रेसर को ऑफ कर देगा, यानी एम आर के प्रेशर को रिक्वायर्ड रेंज में मेंटेन रखेगा। इस तरफ चलें तो ए फिफ्टीन एक आइसोलेटिंग कॉक है, जो इस कंप्रेसर की सप्लाई को जरूरत पड़ने पर मेन लाइन से काटने के लिए है। इसके बाद कोच के नीचे लगे एम आर के पूरे मेन पाइप में ये प्रेशर पहुंच जाएगा। इसके अलावा जो ये स्टार सिंबल यहाँ यहाँ पर दिखाया गया है, ये शो कर रहा है कि इन कंपोनेंट्स पर इलेक्ट्रिकल कनेक्टर्स हैं, चाहे वो सप्लाई के हों या फीडबैक के। यही तरीका मैं यूज करूंगा आगे इस वीडियो में या अगले आने वाली वीडियोस में।
मैं आ चुका हूँ डी टी सी कोच के अंडर गियर में। जो चार्ट मैंने आपको जो है इसका डायग्राम का दिखाया है, डी टी सी कोच का समझ लेंगे क्योंकि जनरेशन यहीं से होना है। बाकी कोच का सब सिस्टम्स है, केवल जो है वो आगे जो है same to same as it is follow होने वाले हैं। तो डी टी सी कोच में मैंने आपको दिखाया था कि जो जनरेशन वाला जो हमारा ब्रेकिंग सिस्टम के लिए न्यूमेटिक सर्किट का जनरेशन है, जो ए जीरो वन कंपोनेंट है वो पड़ने वाला है ये हमारा Main air compressor पूरा का पूरा। इसके बारे में ऑलरेडी जानकारी जो है, जो फिल्टर क्लीनिंग वाला इसका जो है वीडियो है उसमें दे दी गई है। ए जीरो वन कंपोनेंट के बाद जो अगला कंपोनेंट वो बताते हैं सर्किट में ए जीरो थ्री जो एक सेफ्टी वॉल्व है वो कहाँ दी हुई है वो हम आके देख लेंगे गाड़ी के नीचे। जो अगला कंपोनेंट रहेगा आपका वो रहेगा A zero three safety valve. Circuit diagram में आपको दिख रही होगी सिंपल सी, ये जो सेफ्टी वॉल्व है, बारह बार पे आपकी सेट है, ऑलरेडी आपको बता चुके हैं। अगर बारह बार से ऊपर प्रेशर किसी कारण की वजह से न्यूमेटिक सर्किट में लाइन पे जो है इसका चोक हो रहा है और प्रेशर बारह बार के ऊपर जो है पहुंच जाता है, कंप्रेसर की सेफ्टी के लिए, न्यूमेटिक सर्किट लाइन की सेफ्टी के लिए, सभी इक्विपमेंट की सेफ्टी के लिए ये ब्लोन ऑफ हो जाएगी। इसके बाद जो अगला कंपोनेंट जो है डायग्राम में भी दिखा हुआ है ए जीरो फोर, वो रहेगा हमारा ये एयर ड्रायर यूनिट। इसमें जो है दो चैम्बर्स हैं एयर ड्रायर के, और जैसा कि ऑलरेडी डिस्कस है, ऑलरेडी बताया हुआ है कि इसकी जो टोटल साइकिल रहती है वो चार मिनट की रहती है। दो मिनट के लिए ये काम करेगा, फिर ये जो है मॉइस्चर जो है ड्रेन करेगा, इसके बाद अगले दो मिनट के लिए ये काम करेगा। यानी दो मिनट के लिए एक टावर चैम्बर काम करता है, अगले दो मिनट के लिए दूसरा टावर जो है काम करता है। टोटल साइकिल जो है आपकी चार मिनट की हो जाती है। तो इसको इलेक्ट्रॉनिकली कंट्रोल करने के लिए जो डायग्राम में जो है एक रेड से मैंने स्टार अपने वाले डायग्राम में आपको जब बना के दिखाया, उसका मतलब ये है कि वो टी सी एम एस से टी सी एम एस से डायरेक्टली कम्युनिकेट नहीं करता न्यूमेटिक सिस्टम। पहले इनका जो ई बी सी यू है या बेकू जिसे जो है डायरेक्टली भाषा में जो है बोल लेते हैं इलेक्ट्रॉनिक ब्रेक कंट्रोल यूनिट, उससे कम्युनिकेट करेगा। तो वो कहाँ से कम्युनिकेट करता है, क्योंकि कई बार जो है उससे कम्युनिकेशन जो एरर हो सकता है। तो इसका कनेक्टर जो है आप देखेंगे इस तरफ से लगा हुआ है, इसके कनेक्टर जो है ये इस तरीके से दोनों आपको देख रहे हैं, ये वायर्स का कनेक्शन है। तो यहाँ से जो है ये इस इसके थ्रू जो है कम्युनिकेट करेगा, सोलनॉइड के थ्रू। अब अगला कंपोनेंट जो है इसके बाद उसको चलने के लिए हम फिर से जो है अंडरगेट से बाहर आ जाते हैं और बाहर आपको दिखाते हैं। अगला कंपोनेंट जो सर्किट डायग्राम में दिया हुआ है ए जीरो फाइव, वो है ये फिल्टर एलिमेंट। ये आपको ऑलरेडी मैं दिखा चुका हूँ। सिंपली इसको इस तरीके से खोल लेना है, इसकी कंडीशन जो है देख लेनी है। मैं इस वीडियो में केवल दिखा रहा हूँ कि कौन सा कंपोनेंट चार्ट में बना हुआ है, वो एक्चुअली में गाड़ी में कहाँ लगा है। तो अगर कभी भी जो है कमी होती है आपको समझ लेना है <clears throat> कि वो कहाँ पे दिया हुआ है। इसके बाद जब एयर फ्लो इस तरीके से निकलता है, यहाँ पे इन्होंने एक इंडिकेटर ऑलरेडी दे रखा था, ये आपको बता चुका हूँ कि ब्लू कलर में है तो ओके कंडीशन है, अगर व्हाइट या येलो होता है तो आपको जो है चेक कर लेना है, बदल लेना है। न्यूमेटिक लाइन जो है यहाँ से आ रही है, सप्लाई लाइन, प्रेशर इधर से आया। इसके बाद ये जो कंपोनेंट पड़ रहा है ए जीरो सिक्स, ये रहेगी आपकी एक एन आर वी, इसे रेल की भाषा में हम लोग एन आर वी बोल लेते हैं। ऑफिशियल टर्म चेक वॉल्व यानी वन वे वॉल्व। प्रेशर इधर से इधर जा सकता है, इधर से इधर नहीं आ सकता है।
अगला जो कंपोनेंट है ए जीरो नाइन, ये भी एक सेफ्टी वॉल्व है। एक पीछे हमने सेफ्टी वॉल्व देखी थी और एक ये भी सेफ्टी वॉल्व है। ये साढ़े दस के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर यानी जो है साढ़े दस जो है बार पे सेट है। इसका भी काम वही है। सेफ्टी वॉल्व जितने भी सिस्टम्स में लगे, चाहे हमारी जो है वंदे भारत पे लगे हों, चाहे किसी भी जो है न्यूमेटिक सर्किट में लगे हों या फिर बॉयलर्स वगैरह में लगे हों, आपको पता है उसका काम यह है कि जब भी एक जिस प्रेशर पर उसको जो है डिजाइन कर दिया जाता है उससे ऊपर जैसे ही प्रेशर पहुंचे तो वो अपने आप को जो है ब्लास्ट करके या कुछ ना कुछ जो है एक्शन करके अपने आप को जो है दिखा दे कि जो है प्रेशर, जो एक्सेस प्रेशर है अपने आप के थ्रू उसको निकाल देगी और सिस्टम को सेफ बनाए रखेगी। इसलिए इसको जो है सेफ्टी वॉल्व का नाम दिया गया है। नेक्स्ट कंपोनेंट जो है पढ़ने वाला था ये सेफ्टी वॉल्व थी। सेफ्टी वॉल्व के बाद अगर आप देखें तो प्रेशर इसके थ्रू होता हुआ यहाँ पे आ जाएगा। ये है हमारा एम आर टैंक, दो सौ लीटर का जो एम आर टैंक है। पूरा टैंक देख लीजिए, टैंक की पहचान इसके नीचे आपको जो है एक बड़ा सा कंपोनेंट दिखेगा, अभी बताऊंगा उस पर भी आके। तो ये दो सौ लीटर का एक एम आर का टैंक इन्होंने जो है सर्किट में दिया हुआ है, जिसको ये ए जीरो सेवन कंपोनेंट के नाम से अपने जो है न्यूमेटिक सर्किट में दिखा रहे हैं। अब हम चलते हैं गाड़ी की दूसरी तरफ। अब हम दूसरी साइड से आ चुके हैं। हमने आपको बताया कि जो MAC ने प्रेशर जनरेट किया टैंक के अंदर आ चुका है। ये जो साइड है ये टैंक के आउटलेट की साइड है। अब आउटलेट की साइड में क्या है, आउटलेट की साइड में ये निकला आउटलेट, ये जो इससे जो मेन पाइप जा रहा है, अगर हम सर्किट देखें तो उसमें एक component A fifteen point zero one के नाम से जो दिखा रखा है, जो आइसोलेटिंग कॉक है वो है ये। इसे इस तरीके से कर देंगे, आइसोलेट हो जाएगी, ये आपकी जो है नॉर्मल कंडीशन पे रहेगी। तो आपको दिख रहा है कि ये जो नॉर्मल कॉक हमारी जो है जैसी रहती है आइसोलेटिंग कॉक्स वैसे ही है, लेकिन इसके ऊपर एक जो है एक इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स का आपको जो है कनेक्टर दिख रहा होगा, यानी बिजली की वायर दिख रही होगी। तो इलेक्ट्रिकल वायर का मतलब ये रहेगा कि अगर मैं इसे आइसोलेट करता हूं तो ये फीडबैक भेजता है ऊपर, तो आपको पता चल जाएगा कि ये वाली कॉक आइसोलेट की जा चुकी है। तो ये वाली कॉक जो है अगर आपने आइसोलेट कर दी तो पूरे एम आर में कहीं पाइप एम आर की जो मेन लाइन है वो नहीं जाएगा। इसके बाद डायरेक्टली ये कहीं नहीं जाता, ये जाके जुड़ जाएगा आपके जो है मेन जो ट्रेन लाइन जो पाइप है, जो मेन पाइप है एम आर का, जो व्हाइट कलर का जो है जिसपे टैग भी लगा हुआ है, जिसपे व्हाइट कलर का टैग लगा हुआ है, एम आर की लाइन जो थ्रू आउट the train यहाँ पे आपकी रन कर रही है उसमें जो है वहां से चला जाएगा। देखिए इसके अलावा यहां से जो है हम देख रहे हैं ये जो लाइन इसी से एक जो है ब्रांच लाइन उन्होंने ले रखी है।
तो ये जो कंपोनेंट है ये है आपका मैग्नेट वॉल्व। ये मैग्नेट वॉल्व के कनेक्टर है, यानी इसे भी जो है ऊपर से इनके कंप्यूटर से सप्लाई मिल रही है। तो ये जब ऊपर से ऑपरेट आएगा इसके बाद सप्लाई, तो ये क्या करेगा कि यहाँ तक इसके पास प्रेशर है, जैसे ही इसके पास जो है ऊपर से इनका कंप्यूटर इन्हें सप्लाई देगा ओपन होने की, ये खुल जाएगा और यहाँ से सप्लाई आ जाएगी ए डी वी पे। ये जो एम आर टैंक के नीचे लगा हुआ है ये कंपोनेंट हमारा रहेगा ऑटोमेटिक ड्रेन वॉल्व, यानी इसको पता है कि मॉइस्चर को जो है रेलवे जैसे हम कर्मचारी जो है मेंटेनेंस के दौरान कर सकते हैं, लेकिन चलते हुए जो है कई बार इसे जो है अगर करना है, जैसे जब भी कंप्रेसर ऑन होता है ऑफ होता है, तो इसके बाद ऑलरेडी ऊपर से जो है सेट है, इनकी प्रोग्रामिंग सेट है कि इस पे जो है सप्लाई जानी है। ये न्यूमेटिकली ऑपरेटेड है, ए डी वी न्यूमेटिकली ऑपरेटेड है। ये इसका न्यूमेटिक सर्किट है कि जब इसमें पायलट जो है प्रेशर यहाँ पर से आ जाएगा तो ये ऑपरेट हो जाएगी। मैनुअली भी इसे जो है आप जो है इसके थ्रू जो है मैनुअली भी आप इसको इसके थ्रू ऑपरेट कर सकते हैं, लेकिन जो ऑटोमेटिक सा कनेक्शन दिया हुआ ये है। और ये कैसे ऑपरेट होती है, मैग्नेट स्विच से। मैग्नेट वॉल इसकी यहाँ दी हुई है, जिसको जो है कमांड इनके कंप्यूटर से मिलेगी। बगल से एक और लाइन इसकी जा रही है। तो ये जो कंपोनेंट है ये रहेगा इसका टेस्ट पॉइंट। अगर मैं यहां पर से इसको दिखाऊं तो सिंपल जो है इसको गोल गोल घुमाकर खोल लेना है। इसके बाद इसी लाइन में जो अगला कंपोनेंट पड़ेगा ये जो है ये पड़ेगा आपका प्रेशर गवर्नर। तो जो सर्किट डायग्राम में ए ट्वेल्व ए थर्टीन आपका टेस्ट पॉइंट हो गया, ए ट्वेल्व आपकी मैग्नेट वॉल्व हो गई, और जो ए फोर्टीन है आपका प्रेशर गवर्नर। प्रेशर गवर्नर जो Main air compressor का प्रेशर गवर्नर है वो यही है। इसकी सेटिंग सेवन पॉइंट फाइव से टेन के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर यानी सेवन पॉइंट फाइव से टेन बार पे सेट किया हुआ है। अब इसका काम क्या रहेगा, आप देख रहे हैं डायरेक्टली इसने जो एम आर के टैंक है उसके बाद जो है सप्लाई ले ली है। जैसे ही प्रेशर जो है टेन बार पहुंचेगा ये Main air compressor को कट ऑफ कर देगा, या फिर आपने प्रेशर यूज किसी कारणवश जो है आप यूज कर रहे हैं, डोर्स चल रहे हैं, लेबोरेटरीज का जो है प्रेशर यूज हो रहा है, जैसे ही आपका एम आर का प्रेशर दोबारा से गिर, गिर के सेवन पॉइंट फाइव पे आ जाएगा, ये उसको कट इन की कमांड देगा, यानी Main air compressor को अभी चलने की कमांड देगा। तो जो ऑटोमेशन है कि Main air compressor को कब चलना है कब रुकना है, वो इससे होगा।
अब एम आर का प्रेशर पूरे मेन लाइन में आ चुका है, जिसके इस छोर पर ये लगी है कट ऑफ एंगल कॉक। अब ये सप्लाई ऊपर चली जाती है दो जगह। पहले देखते हैं डी जीरो एट की तरफ जो है हॉर्न्स के सर्किट की आइसोलेटिंग कॉक। इसके बाद एयर इन दो वॉल्स पर जाकर रुकी रहती है। P zero two by one है आपकी मैग्नेट वॉल्व
लो टोन हॉर्न के लिए और P zero two by two है magnet valve high tone horn के लिए। यानी जब इस वॉल्व को कमांड मिलेगी तो यहाँ से प्रेशर जाएगा लो टोन हॉर्न में, और जब इस वॉल्व को कमांड मिलेगी तो यहाँ से प्रेशर जाएगा हाई टोन हॉर्न के लिए। दूसरी तरफ देखें तो डी जीरो फोर है बीपी जनरेशन के सर्किट की आइसोलेटिंग कॉक। इसके बाद डी जीरो फाइव लगा है जो है एक फिल्टर जिससे निकलकर एयर जाती है सबसे जरूरी डी जीरो सिक्स में, जो है बीपी की पीआरवी, जो कि पांच बार पर सेट है, यानी आने वाले एमआर के प्रेशर को ये पांच बार के प्रेशर में बदल देती है। इसके बाद D zero seven manually pressure check करने के लिए एक टेस्ट पॉइंट दिया हुआ है, जिसके बाद ये पांच बार का प्रेशर ऊपर ड्राइवर डेस्क में लगे ड्राइवर ब्रेक हैंडल में चला जाता है, जो कि लोको पायलट के सामने होता है। इसके तीन काम रहेंगे। पहला, अगर इसे चार्जिंग पोजीशन पर रखा जाता है तो बीपी का प्रेशर आगे इस सर्किट में जाने देगा। दूसरा, अगर इससे बीपी को रिड्यूस किया जाएगा तो इस एग्जॉस्ट पाइप से वातावरण में बीपी गिरा देगा। लैप पोजीशन में ना बीपी गिरेगा और ना ही बीपी चार्ज होगा। इसके बाद आता है डी जीरो टू जो है आइसोलेटिंग कॉक विद फीडबैक। इसके बाद बीपी का प्रेशर आकर रुका रहता है डी जीरो थ्री पर, जो है एक मैग्नेट वॉल्व। अभी यहाँ प्रेशर नहीं जाएगा। जब हम डीटीसी में मास्टर की लगाएंगे केवल तब यहाँ सिग्नल मिलेगा, ये मैग्नेट वॉल्व ओपन होंगी और फिर बीपी का प्रेशर भी इस तरह अपने पूरे अंडरस्लंग में मेन पाइप में पहुंच जाएगा। एक और चीज, यहाँ पर ये प्रेशर लाइन केवल मैग्नेट वॉल्व को खोलने में सहायता करता है। ये A sixteen point zero one रहेगा एमआर का प्रेशर सेंसर और ये B twenty point zero one रहेगा बीपी का प्रेशर सेंसर, जो टीसीएमएस डिस्प्ले पर प्रेशर वैल्यू दिखाने में सहयोग करता है।
देखिए एमआर की जो प्रेशर है पूरी ट्रेन लाइन में जा चुका है। अब बीपी का प्रेशर कैसे बनता है, तो मैं उसका एक हिंट दे दूं कि इसकी जो पीआरवी लगी है वो हमारे जो है डीटीसी में ड्राइवर कैबिन में लगी हुई है। तो इसका मतलब मुझे एमआर के प्रेशर को जो है डीटीसी तक, ड्राइवर कैबिन तक पहुंचाना पड़ेगा। तो मैं कैसे पहुंचाता हूं, डीटीसी में ही हम जो है नोज पैनल के जो है जो नोज कोन हमारा है उसके बिल्कुल बगल में आ जाते हैं। नीचे जो है यहाँ पर से एक आपको इस तरीके का जो है पैनल यहाँ पर से देखने को मिलेगा। नीचे से जो है अगर मैं देखूँ इस तरीके का पैनल देखने को मिलेगा, इसमें दो एग्जॉस्ट के आपको यहाँ पर से दिख रहे हैं। तो मैं दिखाऊं कि ये जो लाइन है इसमें जो प्रेशर आ रहा है वो एमआर का प्रेशर है जो ऊपर जाएगा, और फिर मैं ऊपर चल के आपको दिखाऊंगा कि बीपी कैसे यहाँ पर से बन रहा है। देखिए अब जैसे ही नीचे से एमआर के इस लाइन से जो है ऊपर प्रेशर ले लिया, डीपी कैसे बनेगा वो देखना है, तो मैं आ चुका हूं डीटीसी में। एमआर की जो नीचे से ऊपर की प्रेशर लाइन है सबसे पहले वो आपको दिखाऊंगा। इसमें जो लोको पायलट की साइड है उसके नीचे बगल में आपने जो है ये टकास पैनल है ये, और ये मैंने खोल दिया है, और साथ में जो इसके ये वाला पैनल है ये भी मैंने खोल दिया ताकि ज़्यादा बेहतर तरीके से हम इसका लाइन डायग्राम देख सकें। तो सबसे पहले क्या होता है कि जो नीचे से जो लाइन आ रही है एमआर की वो कौन सी रहेगी। जो नीचे से एमआर की लाइन हमने ली वो रहेगी आपकी ये वाली। इस पे नीचे से प्रेशर आया, इसको कैसे आइडेंटिफाई कर लेना, बगल में आप देख रहे होंगे इसमें जो है एमआर का सेंसर लिखा हुआ है, यानी जो डिजिटल प्रेशर जो आपको दिख रहा है वो यहीं से ये ले लेता है। तो इस लाइन से ऊपर प्रेशर आया और इस जो है टी जॉइंट के थ्रू ये डी जीरो जीरो पैनल में आ गया। ये पूरा आपका जो है डी जीरो जीरो पैनल है और इसके अंदर जो एमआर की सप्लाई वहां से आ जाती है। अब एक और चीज मैं आपको यहां पर से दिखा दूं कि ये जो एमआर का पाइप है, इस टी से आपने डी जीरो जीरो पैनल में सप्लाई ले ली, उसके बाद ये एक फ्लेक्सिबल होस से भी जो है इसके ऊपर की तरफ कनेक्टेड है। तो ये क्या है, ये जो है जो ऊपर ड्वेल गेजेस आप के इसमें लगे रहते हैं उसमें जो एमआर का प्रेशर है इसकी सप्लाई जो है इसमें आने वाली है, यानी जो मेजरमेंट है उसके लिए फ्लेक्सिबल होज इसके ऊपर से लेने वाले हैं हम। तो एक बार जैसे ही हमारे जो है डी जीरो जीरो पैनल में जो है सप्लाई आ गई, इसमें जो सप्लाई है वो दो हिस्सों में बढ़ जाएगी। एक जो हमारा सर्किट है वो जाएगा जो प्रेशर ऑन से उसके लिए, और दूसरा जो सर्किट है वो जाएगा बीपी प्रेशर बनाने के लिए। तो अगर मैं पहले टाइफून वाले यानी जो हॉर्न्स हैं उस वाले सर्किट की बात करूं, इस चैम्बर में जो आइसोलेटिंग कॉक पड़ेगी हॉर्न्स को आइसोलेट करने के लिए वो ये नीचे वाली पड़ेगी। अगर आप देख पा रहे हो यहाँ पे दो कॉक्स हैं, एक ये है एक ये है। तो जो नीचे वाली है वो हॉर्न को आइसोलेट करने की, ऐसे अगर आप घुमा देंगे तो हॉर्न आइसोलेट हो जाएगा। तो सबसे पहले जो है सर्किट में वो आइसोलेटिंग कॉक पड़ने वाली है। उसके डायरेक्टली बाद जो सोलेनाइड्स हैं, जो मैग्नेट वॉल्स हैं आपकी हॉर्न्स की, लो प्रेशर हॉर्न और हाई प्रेशर हॉर्न की, P zero two by one, P zero two by two, ये P zero two by one है, ये P zero two by two है। तो ये लो प्रेशर की हो गई, ये लो टोन हॉर्न हो गया और ये हाई टोन हॉर्न हो गया। इन सोलेनाइड्स के बाद जो सप्लाई है हॉर्न्स के लिए, इसके पीछे से अगर मैं दिखाऊं दो फ्लेक्सिबल एयर होजेस इसके लगे हैं, इनके थ्रू ये ऊपर की तरफ होते हुए आपके रूफ टॉप पे चली जाएगी जहां पे गाड़ी के हॉर्न्स लगे हुए हैं। तो ये वाली जो लाइन है जिसपे जो है यहाँ से एम आर का सेंसर लिखा है, इस लाइन से डी जीरो जीरो पैनल में जो है हमारे सप्लाई आ चुकी है। इस पूरे पैनल में दो पार्ट्स में डिवाइड हो जाती है। ये मैंने आपको बता दिया है कि जो ऊपर जो प्रेशर जाने वाला है टाइफून्स के लिए वो रहेगा, और दूसरा जो सर्किट है यानी जिसमें बी पी बनेगा, तो बी पी कैसे बनेगा, उसमें सबसे पहला जो कंपोनेंट पड़ने वाला है वो आपका एक आइसोलेटिंग कॉक जो इसमें दिखा रखी है वो है ये, जिसे चार्ट में जो है अगर हम देखें डी जीरो फोर नाम से दिखाया हुआ है। अच्छा, दोनों ही अगर हम कॉक्स देखें, चाहे इस बी पी वाले सर्किट की देखें चाहे जो है हॉर्न वाले सर्किट की देखें, इसमें कोई भी इलेक्ट्रिकल कनेक्शन नहीं है। मतलब अगर ये आइसोलेट होती हैं तो कहीं भी कोई फीडबैक इसका नहीं पता चल पाएगा। तो बी पी के जो सर्किट जो बनाने वाले का जो लाइन है डी जीरो फोर, ये आइसोलेटिंग कॉक रहेगी, कोई भी इसका फीडबैक इलेक्ट्रिकल फीडबैक जो है नहीं लिया हुआ है यहाँ से। इसके बाद जो नेक्स्ट कंपोनेंट पड़ता है एयर फिल्टर, वो रहेगा ये। कभी अगर लीकेज जो है आप यहाँ से जो है इनके जो है सील से जो है देख सकते हैं। कंपोनेंट रहेगा आपका D zero five. Air filter के बाद जो लाइन डायग्राम है उसमें हम देखते हैं जो नेक्स्ट कंपोनेंट पड़ता है पी आर वी। तो ये जो नीचे लगी हुई है ये रहेगी इसकी प्रेशर रिड्यूसिंग वॉल्व। और जो बी पी बनने वाला है, अगर इसके इनपुट पे दस के जी का प्रेशर है तो उसको पाँच के जी का प्रेशर, उसको क्या अगर सात के जी आठ के जी कोई भी प्रेशर है, अल्टीमेटली जो बी पी का प्रेशर बनने वाला है पाँच के जी का प्रेशर, जो पी आर वी है बी पी के बनाने की वो यहाँ पे लगी हुई है, जिसको सर्किट डायग्राम में डी जीरो सिक्स के नाम से जो है दिखाया हुआ है। इसके बाद पी आर वी के बाद एक टेस्ट पॉइंट लगा रहेगा, ये जो है बगल में इसके छोटा सा एक टेस्ट पॉइंट है डी जीरो सेवन, जिसे आप प्रेस करके जो है इस तरीके से खोल सकते हैं। एडेप्टर की मदद से यहाँ से आप देख सकते हैं कि बी पी में उतना ही प्रेशर बन रहा है या नहीं बन रहा है। इसके बाद बी पी बन चुका है यहाँ पे, तो बी पी का प्रेशर जो है इसके थ्रू हम ऊपर ले लेते हैं डी जीरो वन वॉल में। ये रही आपकी डी जीरो वन वॉल, इस पे तीन कनेक्शन रहेंगे, अभी आपको दिखाया। ये रहेगा इसका इनलेट का, कि जो बी पी पी आर वी के थ्रू बन के आया उससे कनेक्शन इस पे गया। इसके बाद ये जो लाइन है जिससे इधर को प्रेशर जा रहा है, ये इसके आउटलेट की लाइन रहेगी। और एक ये तीसरी इसकी लाइन है, ये नीचे चली जाएगी, और ये रहेगी एग्जॉस्ट की लाइन जो सीधा नीचे चली जाएगी, ये रहेगी आपकी एग्जॉस्ट की लाइन।
इससे जब इसका मतलब ये है जब भी बीपी आप गिराएंगे तो इसके थ्रू नीचे से जो है आवाज आती है और बीपी का प्रेशर इसी के थ्रू जो है एग्जॉस्ट होता है। तो इनलेट डी जीरो वन में जाने के बाद ये डी जीरो टू का आउट डी जीरो वन का आउटलेट है। आउटलेट का जो नेक्स्ट कंपोनेंट है वो ये एक आइसोलेटिंग कॉक है। न्यूमेटिक सर्किट के डायग्राम में जो कंपोनेंट दिखाया हुआ है डी जीरो टू वो ये है, ये आइसोलेटिंग कॉक है। ये मैग्नेट स्विच है जिसको डी जीरो थ्री के नाम से जो है प्रेशर सर्किट में जो है डायग्राम में दिखाया हुआ है। तो इसमें अगर आप डायग्राम में देखेंगे इसमें क्या है, ये एक मैग्नेट स्विच है लेकिन न्यूमेटिकली असिस्टेड भी है। ये जो लाइन है जो डायग्राम में अगर आप देख रहे हो, इससे इस पे यानी डी जीरो जीरो पैनल से डायरेक्टली जो है जो मैग्नेट स्विच है हमारा, जो मैग्नेट वॉल्व है हमारी, इसके पास एक प्रेशर आता है, यानी इसके जो ऑपरेशन है केवल उसको असिस्ट करने का, इसको जो ऑन ऑफ करने का है इस मैग्नेट स्विच पे आता है। अदरवाइज इस पे इलेक्ट्रिकल सिग्नल तो आएगा ही इसको ऑपरेट करने के लिए, ये केवल इसको असिस्ट करने के लिए रहता है, इसको ऑन ऑफ करने के लिए। इसके बाद ये इसकी आउटलेट की लाइन है मैग्नेट स्विच की। ये आउटलेट की लाइन पीछे सीधा चली जाती है अगर मैं आपको दिखाऊं, और ये घूम के एक तो जो है टकास पैनल में आ जाएगी, टकास पैनल में मैं शो नहीं कर रहा हूँ, और ये डायरेक्टली जो है नीचे नीचे आते हुए ये इस वाली लाइन पे आ जाएगी। तो इस पे भी एक प्रेशर सेंसर इन्होंने लगाया हुआ है जो डिजिटल का प्रेशर सेंसर है। इसमें बीपी का प्रेशर, इस पे एक येलो कलर का टैग लगा हुआ है, इसमें क्लियरली लिखा हुआ है कि इस लाइन में बीपी का प्रेशर है। तो ये इसका इनलेट रहेगा। और यानी ये जो लाइन है, दूर से दिखाओ थोड़ा, यानी ये जो लाइन है जो आपके सबसे इधर वाली पड़ने वाली है, जो सबसे इधर को यहाँ पर से पड़ती है, ये बीपी की लाइन है। यहाँ से प्रेशर आया, यहाँ से नीचे चला जाएगा और पूरी ट्रेन लाइन में जो बीपी के सप्लाई है यानी जो है यहाँ से आने वाली है। इसके अलावा एक और इसके ऊपर आप टी जॉइंट देख रहे होंगे, तो ये तो आने वाला टी जॉइंट है। ये जो टी जॉइंट है ये यहाँ से जो है टकास से इन्होंने जोड़ रखा है कि टकास की वजह से जब बीपी गिरेगा तो यहाँ से गिरेगा। इसके अलावा एक और जो है फ्लेक्सिबल होज है, यहाँ पर से आप बीपी के पाइप से निकलता हुआ देख रहे होंगे। ये भी जो ऊपर जो डेस्क में बीपी का जो गेज लगा है, बीपी के गेज में जो उसकी वैल्यूज है उसको रीड कराने के लिए जो है वो फ्लेक्सिबल होज दिया हुआ है। अब वापस हम जो है नीचे दोबारा उसी पॉइंट पे चल के दिखाते हैं जहां से मैंने आपको दिखाया था कि एम आर का प्रेशर ऊपर गया, पूरा पूरा बीपी यहां पर से बन चुका है। बीपी बनने के बाद मेन लाइन में मुझे बीपी की उसको लेना है, तो वो कौन सा लाइन है, इसके बगल में ये जो ये लाइन यहाँ पर से आपको दिख रही है अंदर वाली जो है, ये लाइन आपका बीपी का प्रेशर है। और इसके थ्रू ही आके अगर आप देखोगे
ये आगे चलकर जो है बीपी की जो मेन लाइन है उस पर जुड़ जाएगा। बीपी की मेन लाइन में यहाँ पर से आके जुड़ जाएगा। इसके अलावा इस पे जो है दो एग्जॉस्ट के भी यहाँ पर से आपको दिख रहे होंगे। एक डी जीरो वन के हैंडल का जो बीपी है वो जब वहां से प्रेशर गिरता है तो वहां से आवाज आपकी यहाँ से प्रेशर निकलेगा और आवाज आएगी। और एक जब टकास पैनल से जो है वहां से बीपी जो है गिरता है, बीपी ड्रॉप होता है, तो उसकी जो प्रेशर है वो यहीं से। तो अल्टीमेटली जो बीपी का जो प्रेशर ड्रॉप होने वाला है वो यहीं से होने वाला है, जो मैंने आपको आपको ऊपर दिखाया भी था कि जो डी जीरो वन जब आप जो है उसको ब्रेकिंग कंडीशन में लेते हैं तो उसको कहीं ना कहीं से जो है बीपी ड्रॉप करना है, बीपी गिराना है, एटमॉस्फेयर में रिलीज करना है। तो वो इन्हीं पॉइंट से जो डी जीरो वन में तीन पॉइंट दिखाए थे, एक इनलेट था, एक आउटलेट था और एक तीसरा जो है एग्जॉस्ट का पॉइंट था, नीचे की तरफ जो आता हुआ मैंने आपको पॉइंट बोला था, तो वो यही पॉइंट है जिससे जो है डी जीरो वन के थ्रू अगर मैं प्रेशर बीपी को गिराता हूँ, ब्रेकिंग करता हूँ, तो इसके थ्रू जो है बीपी का प्रेशर गिरता है। एम आर और बीपी जब ट्रेन लाइन में जो है जनरेट हो जाती है तो एक बहुत इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है कि कितने बीपी और कितना एम आर जो है गाड़ी को मस्ट है जो चाहिए। अदरवाइज इसको बोलते हैं कि ट्रैक्शन कट ऑफ, यानी जो है गाड़ी ट्रैक्शन नहीं ले रही है या नहीं लेगी, सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से जो है यहाँ पर से बना रखा है। तो उसके जो प्रेशर गवर्नर है यानी एम आर और बीपी के जो प्रेशर गवर्नर, ये कितने प्रेशर पे गाड़ी ट्रैक्शन जो है नहीं लेगी, ट्रैक्शन कट ऑफ हो जाएगा, वो कहाँ लगा है वो दिखाने के लिए मैं आ गया हूँ यहाँ पे गाड़ी के नीचे। और ये दोनों जो प्रेशर गवर्नर है ये हमारे लगे हुए हैं बी जीरो सेवन पैनल के अंदर। ये मैं अभी आपको खोल के दिखाता हूँ कि इसमें प्रेशर गवर्नर्स कहाँ पे लगे हैं और उनके क्या फंक्शन है। देखिए बी जीरो सेवन में जो दोनों प्रेशर गवर्नर है और इसके अलावा कुछ नहीं है, तो बी जीरो सेवन को मैं शॉर्टकट में जो है ट्रैक्शन कट ऑफ बॉक्स ही बोल सकता हूँ, यानी गाड़ी कब ट्रैक्शन नहीं लेगी, लेकिन किस कंडीशन पे, प्रेशर वाली कंडीशन पे। तो ये सामने खोलने के बाद आपको दिख जाएगा, ये वाला जो बी टू फोर है ये रहेगा आपका बीपी के प्रेशर का प्रेशर गवर्नर। इसमें वैल्यू देख पा रहे हैं, इसे साढ़े तीन से साढ़े चार केजी पे सेट किया हुआ है। ये बगल में है एम आर का प्रेशर गवर्नर, इसे सिक्स पॉइंट फाइव से सेवन पॉइंट फाइव केजी के लिए सेट किया जाता है। इसका मतलब क्या है, यानी अगर बीपी का प्रेशर पांच केजी है और आप उसे गिराते हैं, जैसे ही बीपी का प्रेशर थ्री पॉइंट फाइव से नीचे आ जाएगा तो गाड़ी का ट्रैक्शन कट ऑफ हो जाएगा, यानी गाड़ी ट्रैक्शन नहीं लेगी। अब अगर एक बार प्रेशर गवर्नर का स्विच लोअर लिमिट ऑपरेट हो गई तो बीपी जब तक साढ़े चार केजी से ऊपर चार्ज नहीं होगा गाड़ी ट्रैक्शन नहीं लेगी। सिमिलरली जो एम आर का प्रेशर गवर्नर है, यानी जब एम आर टू लो वो दिखाता है कि ट्रैक्शन प्रोहिबिटेड है, साढ़े छह केजी पे सेट किया हुआ है, साढ़े छह केजी से साढ़े सात केजी पे उसको सेट किया हुआ है, तो साढ़े छह केजी से जैसे ही नीचे हमारा एम आर ड्रॉप होगा
गाड़ी ट्रैक्शन प्रोहिबिट कर देगी। तो वो जो प्रेशर गवर्नर है वो ये है। तो वही चीज़ मैं उस समय आपको स्टार्टिंग में बता रहा था कि जो एम आर टैंक के बगल में प्रेशर गवर्नर है जो कि सेवन पॉइंट फाइव से टेन के जी पे सेट है, उसका काम ये है कि जैसे ही लिमिट साढ़े सात के जी पे आए वो Main air compressor को दोबारा चालू कर दे। उसका काम केवल कंप्रेसर को चालू करना और बंद करना है। लेकिन किसी कारणवश मान लो वहां से कंप्रेसर चल रहा है, बीच से कहीं से आपने इसे कट ऑफ कर दिया किसी पर्टिकुलर कोच पे, अगर एम आर का प्रेशर ड्रॉप होता है तो जो traction cut in cut out वाला जो प्रेशर गवर्नर है वो बी जीरो सेवन के अंदर लगा है और इसकी एम आर की लिमिट सिक्स पॉइंट फाइव से सेवन पॉइंट फाइव के लिए इन्होंने सेट की हुई है। इसके अलावा इस बॉक्स में और कुछ नहीं है, केवल इन्हीं दोनों प्रेशर्स के लिए इन्होंने दो टेस्ट पॉइंट दिए हुए हैं यहाँ पे, जिनको आप इजीली जो है इस तरीके से जो है पुश करके निकाल सकते हैं। ये रहा आपका बी पी का टेस्ट पॉइंट, ये रहा आपका जो एम आर का टेस्ट पॉइंट है वो यहाँ से है। तो अभी आज की इस वीडियो में हमने जो है ये देख लिया था कि एम आर का generation throughout the train line और बी पी उससे जो है कैसे बनता है, और इनकी जो traction cut in cut out के जो गवर्नर्स हैं बी जीरो सेवन में जो लगे हुए हैं वो कहाँ पे लगे हुए हैं। अगले वीडियो में बाकी जितने जो पैनल्स हैं हमारे B zero one, B zero two, B C U, कैसे जो है ब्रेकिंग होती है, सारे आइसोलेटिंग कॉक्स के बारे में उसमें आपको बताया जाएगा। तो ये था ब्रेकिंग सिस्टम का पहला पार्ट, और जो दूसरा पार्ट आने वाला है वो समय से आपको मिलता रहे इसलिए चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और अगर कोई भी डाउट इसमें आपके आज की वीडियो में आपको लगी हो तो कमेंट्स में लिख दीजिए, हम पूरी कोशिश करते हैं कि कमेंट्स में उसका समाधान बताएं, अन्यथा उसे जो है अगली वीडियो में उसे जो है क्लियर कर दिया जाएगा। Thank you.